हेलो फ्रेंड्स, मैं अमित मालवीय एक बार फिर से आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत करता हूं हमारे यूट्यूब चैनल के एक और नए वीडियो में। तो दोस्तों 1 अक्टूबर 2023 से जन्म प्रमाण पत्र और मृत्यु प्रमाण पत्र कानून में एक बहुत ही बड़ा अपडेट आने वाला है, जिसके तहत अब जो है काफ़ी सारे ऐसे काम हैं जिनके लिए जन्म प्रमाण पत्र को मैंडेटरी कर दिया गया है। दोस्तों काफ़ी सारे ऐसे काम हैं जो कि अब आप जो है बिना जन्म प्रमाण पत्र के नहीं करवा सकते हैं, या उनके लिए जो है मैंडेटरी डॉक्यूमेंट जो है जन्म प्रमाण पत्र भी रहेगा। अब काफ़ी सारे ऐसे लोग हैं जिनके पास में अपना जन्म प्रमाण पत्र नहीं है। सो आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि अगर आपके पास में जन्म प्रमाण पत्र नहीं है तो आप जो है अपना जन्म प्रमाण पत्र कैसे बना सकते हैं, किसी भी एज के लिए आप जो है Birth Certificate के लिए किस तरह से ऑनलाइन आवेदन करेंगे, उसका completely step by step process क्या है। तो वीडियो आप सभी के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, तो वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक जरूर देखिएगा। और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करके अपने फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर जरूर कर दीजिएगा। तो चलिए बिना देरी के स्टार्ट करते हैं वीडियो को।
तो दोस्तों उसके लिए सबसे पहले आपको जो है गूगल के सर्च बॉक्स में अपने मोबाइल या लैपटॉप में सर्च कर लेना है सर्विस प्लस, ठीक है ना। जैसे ही आप यहाँ पर सर्विस प्लस सर्च करेंगे तो यहाँ पर आपके सामने सर्विस प्लस का जो पोर्टल है वो आपको यहाँ पर शो कर दिया जाएगा। आपको जो है इसको ओपन कर लेना है। इसका डायरेक्ट लिंक भी आपको नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो आप वहाँ से भी डायरेक्टली क्लिक करके इस वाले पोर्टल पर आ सकते हैं। अब दोस्तों इस वाले पोर्टल पर आ जाने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस पेज आपको शो होगा। तो दोस्तों यहाँ पर आपको जो है सबसे पहले अपना खुद का एक रजिस्ट्रेशन करना होगा, आईडी पासवर्ड आपको जनरेट करना होगा, तभी आप जो है पोर्टल को लॉगिन कर पाएंगे। तो रजिस्ट्रेशन करने के लिए आपको रजिस्टर्ड वाले बटन पे क्लिक करना होगा। जैसे आप रजिस्टर्ड वाले बटन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके सामने एक छोटा सा रजिस्ट्रेशन फॉर्म ओपन हो जाता है। यहाँ पर आपको अपना फुल नेम एंटर करना है, ईमेल आईडी लिखना है, मोबाइल नंबर डालना है और अपना एक पासवर्ड क्रिएट कर लेना है, ठीक है ना। उसके बाद इस वाले कैप्चा को यहाँ पर फिल करना है। यहाँ पर आपको जो है अपना जो भी स्टेट है आपको सिलेक्ट करना है, जिससे कि आप देख सकते हैं सभी स्टेट यहाँ पर लाइव किए गए हैं। तो हमारा स्टेट मध्य प्रदेश है, हम मध्य प्रदेश को सिलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद इस वाले कैप्चा को यहाँ पर आपको डालना है एंड सबमिट वाले बटन पे क्लिक कर देना है। अब दोस्तों जैसे ही आप सबमिट वाले बटन पे क्लिक करते हैं तो आपका रजिस्ट्रेशन हो जाता है। अब आपको जो है लॉगिन वाले बटन पे जाना है। यहाँ पर जिस ईमेल आईडी को आपने अभी डाला था उस ईमेल आईडी को डालना है, पासवर्ड जो आपने बनाया था वो पासवर्ड डालना है, इस वाले कैप्चा को इस वाले बॉक्स में फिल कर देना है एंड लॉगिन वाले बटन पे क्लिक करना है। तो जैसे ही आप अपना पोर्टल लॉगिन कर लेते हो तो आपके सामने इस तरह का इंटरफेस पेज आपको देखने के लिए मिलेगा, जैसे कि आप देख सकते हैं, ठीक है ना। यहाँ पर आपको आपका नाम भी शो होगा जिस नाम से आपने आईडी क्रिएट किया था। अभी यहाँ पर दोस्तों आपको काफ़ी सारे ऑप्शन मिलते हैं। यहीं पर आपको अप्लाई फॉर सर्विस का एक ऑप्शन मिलता है, आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपके सामने यहाँ पर व्यू ऑल सर्विसेज का एक ऑप्शन आ जाएगा, तो आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करते हैं तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर आपको काफ़ी सारी सर्विसेज देखने के लिए मिलेगी। तो यहाँ पर आप जो है सिंपली सर्च भी कर सकते हैं बर्थ, ठीक है ना। तो जैसे ही आप यहाँ पर बर्थ लिखेंगे तो आपके सामने यहाँ पर बर्थ रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन आ जाएगा। आपको करना है यहाँ पे क्लिक। जैसे ही आप यहाँ पर करते हैं क्लिक तो आपके सामने इस तरह का एक रजिस्ट्रेशन फॉर्म ओपन हो जाएगा।
अब दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर इस तरह का आपको एक फॉर्म दिखाई देगा। इस फॉर्म को आपको फिल करना होगा। किस तरह से फिल करना है चलिए स्टेप बाय स्टेप आप लोगों को दिखा देता हूँ। तो दोस्तों सबसे पहले तो यहाँ पर आपको जो है सामान्य जानकारी फिल करनी होगी, जनरल इन्फॉर्मेशन, जिसमें कि बालक या बालिका का नाम जिसका जन्म प्रमाण पत्र आप बनाना चाहते हैं, बालक या बालिका या किसी भी एज का जिसका आपको जन्म प्रमाण पत्र बनाना है उसका नाम आप डालेंगे। जन्म दिनांक आपको इस कैलेंडर के माध्यम से यहाँ पर इंटर कर देनी है। जन्म दिनांक शब्दों में आपको यहाँ पर लिख देनी है। जेंडर आपको यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना है, मेल फीमेल जिसका भी आप जन्म प्रमाण पत्र बना रहे हैं उसका। पिता का नाम यहाँ पर लिखेंगे, पिता का समग्र आईडी यहाँ पर लिखेंगे। दोस्तों मध्य प्रदेश के लिए समग्र आईडी है, अगर आप जो है अदर स्टेट से कर रहे हैं तो वहां पर आपको अलग फैमिली आईडी जो है डालने का ऑप्शन आएगा, ठीक है ना। माता का नाम यहाँ पर डालेंगे, माता का समग्र आईडी यहाँ पर डालेंगे। यहाँ पर आपका जो क्षेत्र है म्युनिसिपालिटी से रिलेटेड है, नगर निगम नगर पालिका जो भी है वो आप सिलेक्ट करेंगे, ठीक है ना। जैसे कि आपने यहाँ पर म्युनिसिपालिटी सिलेक्ट किया तो आपके सामने नगर पालिका आ जाएगी। नगर पालिका में जितनी भी सारी नगर पालिका है वो सभी यहाँ पर ओपन हो जाती है। जो भी आपका जिला है आप उसको यहाँ पर सिलेक्ट कर लीजिए। उसके बाद आपको जो है सेकंड वाले ऑप्शन में आना होगा जिसमें कि आपको जन्म संबंधी डिटेल देनी रहेगी। अब दोस्तों यहाँ पर आपको बताना होगा कि बच्चे का जन्म कहाँ पर हुआ था, अस्पताल में हुआ था, घर पर हुआ था। दोस्तों अस्पताल में अगर हुआ है तो इस पर मैं एक डिटेल वीडियो बना चुका हूँ कि अस्पताल से आपको जो है जन्म प्रमाण पत्र किस तरह से लेना है, ठीक है ना। अगर आपका जन्म घर पर हुआ था तब आप जो है यहाँ से अप्लाई करते हैं। जनरली जिनका जन्म अस्पताल में होता है वो तो अस्पताल से जन्म प्रमाण पत्र ले ही लेते हैं, लेकिन काफ़ी सारे ऐसे भी लोग हैं जिनका जन्म जो है अस्पताल में हुआ था और जो जन्म प्रमाण पत्र है उनको नहीं मिला था या पुराना कभी मिला भी हो तो उनको याद नहीं है, तो वो यहाँ पर अस्पताल को ही सिलेक्ट करेंगे, ठीक है ना। बर्थ का प्लेस यहाँ पर डालेंगे, जहाँ पर भी जन्म हुआ था जिस अस्पताल में उसका कंप्लीट एड्रेस आपको फिल कर देना है, जिसमें डिटेल में आप अपना जो पता है वो डालेंगे बर्थ प्लेस का, मार्ग का नाम, मार्ग का नाम सेकंड, उसके बाद यहाँ पर कंट्री आपका रहेगा, स्टेट आपको यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना है, डिस्ट्रिक्ट आपको यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना है, उसके बाद एरिया का पोस्टल पिन कोड आपको यहाँ पर इंटर कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आपको अपना एड्रेस फिल करना होगा, जो आपका परमानेंट एड्रेस है वो एड्रेस आपको यहाँ पर डालना होगा, ठीक है ना, जिसमें आपको मार्ग का नाम, गांव का नाम, सिटी का नाम, ward number, mobile number, country आपका सिलेक्टेड रहेगा, राज्य आपको सिलेक्ट करना है, डिस्ट्रिक्ट आपको यहाँ से सिलेक्ट करना है, एरिया का पोस्टल पिन कोड आपको यहाँ पर इंटर कर देना है। उसके बाद आवेदक का विवरण, आवेदक कौन है, जैसे कि अगर आप खुद का जन्म प्रमाण पत्र बनाना चाहते हैं तो आप यहाँ पर खुद की डिटेल देंगे। अगर आप अपने बच्चों का जन्म प्रमाण पत्र बनाना चाहते हैं तो भी आप उस कंडीशन में यहाँ पर खुद की डिटेल देंगे, ठीक है ना। तो यहाँ पर आपको रिलेशन में फिर सेल्फ को सिलेक्ट करना होगा, ठीक है ना। तो यहाँ पर आपको आवेदक का विवरण देना होगा, जिसमें आवेदक का नाम लिखेंगे, आवेदक के पिता का नाम लिखेंगे, यहाँ पर आवेदक का संबंध बालक बालिका से संबंध क्या है, सेल्फ है तो आप सेल्फ करेंगे, अगर खुद से अप्लाई कर रहे हैं तो आप यहाँ पर सेल्फ लिखेंगे, ठीक है ना। अगर आप बच्चे के लिए बना रहे हैं तो आप जो भी है आप अपने बालक बालिका का यहाँ पर रिलेशनशिप बताएंगे। उसके बाद यहाँ पर स्ट्रीट का नाम, वार्ड नंबर, कंट्री आपका सिलेक्टेड रहेगा, स्टेट आपको यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना है, डिस्ट्रिक्ट आपको यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना है, एरिया का पोस्टल पिन कोड आपको यहाँ पर इंटर कर देना है।
उसके बाद आपको स्क्रॉल डाउन करके नीचे की तरफ आना है। यहाँ पर आपसे पूछा जाएगा अदर डिटेल के बारे में, जिसमें कि आपको जन्म प्रमाण पत्र का पूर्णतः भरा हुआ प्रपत्र संलग्न करना होगा। मतदाता परिचय पत्र की एक फोटोकॉपी आपको लगेगी, वोटर आईडी कार्ड आपको यहाँ पर लगेगा। अगर आपके पास वोटर आईडी कार्ड नहीं है तो एंड स्क्रीन वाला वीडियो जरूर से देख कर जाना, उसमें मैंने वोटर आईडी कार्ड बनाने का प्रोसेस बता दिया है, ठीक है ना। राशन कार्ड आपको यहाँ पर लगेगा, ठीक है ना। विलंब की शुल्क में आपको नोटरी लगेगा। दोस्तों जो, जो भी लोग ऐसे हैं जो कि पाँच साल से ज़्यादा के हो चुके हैं और वो अपने जन्म प्रमाण पत्र बनाना चाहते हैं इस पोर्टल के माध्यम से, तो उस कंडीशन में आपको जो है एक वकील से नोटरी करवानी होगी, एक शपथ पत्र बनवाना होगा। आप किसी भी वकील के पास जाएंगे तो आपको वो नोटरी बना के दे देगा। बालक बालिका का फोटो लगेगा पाँच साल से जो भी बड़े हैं उनके लिए, ठीक है ना। और साथ ही साथ अन्य साक्ष्य की जो भी आवश्यक प्रतियां हैं वो आपको यहाँ पर लगेगी। तो ये सारी चीज़ें आपको कलेक्ट कर लेनी है। उसके बाद जब आप ये सारी इन्फॉर्मेशन को फिल कर देंगे तो जो भी आपका ऑफिस है वो यहाँ पर आपको बता दिया जाएगा कि किस ऑफिस में आपका आवेदन जाएगा, उसकी डिटेल आपको यहाँ पर मिल जाएगी। वहाँ पर आपको जो है ये सारी चीज़ें मैनुअली सबमिट करके आनी होगी, ठीक है ना। यहाँ से आप जो है ऑनलाइन आवेदन करेंगे। आवेदन करने का यही प्रोसेस है। यहाँ पर आप जो है अपना सेलेक्ट कर लेंगे तो जब आपका ऑफिस यहाँ पर आपको सेलेक्ट कर दिया जाएगा तो यहाँ पर इस वाले कैप्चा को आपको फिल कर देना है एंड फॉर्म को आपको यहाँ पर सबमिट कर देना है। अब जैसे आप फॉर्म को सबमिट करेंगे तो आपको एक रेफरेंस नंबर मिलेगा, एक पावती डाउनलोड हो जाएगी, उस पावती को आपको डाउनलोड कर लेना है और उसका प्रिंटर निकाल लेना है। अगर आपके पास प्रिंटर की व्यवस्था नहीं है तो किसी भी फोटोकॉपी की शॉप से आपको उसको प्रिंट करवा लेना है, उसको भी इसके साथ में आपको अटैच कर देना है। ये सारी की सारी इन्फॉर्मेशन आपको जो भी संबंधित कार्यालय यहाँ पर शो होगा वहां पर जाकर आपको सबमिट करनी पड़ेगी मैनुअली तरीके से भी, ठीक है ना। ऐसा नहीं कि आपने ऑनलाइन फिल कर दिया तो आपका जन्म प्रमाण पत्र बन जाएगा। दोस्तों जन्म प्रमाण पत्र बनाने के लिए सरकार बहुत स्ट्रिक्ट हो चुकी है। आजकल जो है किसी का भी जन्म प्रमाण पत्र नहीं बनाया जाता है। आपको आवेदन ऑनलाइन ही करना है, लेकिन ऑफलाइन भी सारी फॉर्मेलिटीज जो है वेरिफिकेशन के तौर पे आपको करनी होती है कि जो अप्लाई करने वाला बंदा है वो सही अप्लाई कर रहा है या गलत अप्लाई कर रहा है, ठीक है ना। जैसा कि मैंने आपको वीडियो बनाने के लिए अगर मैं किसी भी तरह का यहाँ पर अप्लाई कर दूं तो वो जो है गलत अप्लाई होगा, आपको इसलिए यहाँ पर ये सारी चीज़ें ऑफिस में जाकर संलग्न करनी होगी। अब दोस्तों जैसे ही आप यहाँ पर इसको संलग्न कर देते हैं, सबमिट कर देते हैं, तो आपको एक रेफरेंस नंबर जो पावती मिलेगी उसके माध्यम से आप अपना स्टेटस ट्रैक कर सकते हैं। स्टेटस जानने के लिए आपको व्यू स्टेटस वाले बटन पे आना होगा। यहाँ पर आपको ट्रैक एप्लीकेशन स्टेटस यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपका जो रेफरेंस नंबर है वो डालेंगे। यहाँ पर आपको रेफरेंस नंबर डालना है। फॉर्म किस डेट में आपने सबमिट किया था वो डेट आपको सिलेक्ट करनी है। उसके बाद आप गेट डाटा वाले बटन पे क्लिक करेंगे तो आपकी डिटेल यहाँ पर आपको शो कर दी जाएगी कि आपका जो प्रोसेस है कहाँ तक पहुंचा है, अप्रूव हुआ है नहीं हुआ है, सारी चीज़ें आपको यहाँ पर बता दी जाएगी। जब आपको यहाँ पर बता दिया जाए कि आपका फॉर्म अप्रूव हो चुका है उस कंडीशन में आप जो है जन्म प्रमाण पत्र उसी ऑफिस से जाकर लेंगे जिस ऑफिस में आपने सारे डॉक्यूमेंट सबमिट किए थे। तो दोस्तों इस तरह से आप जो है किसी भी उम्र के व्यक्ति का जन्म प्रमाण पत्र बना सकते हैं। दोस्तों आप सभी को पता है कि जन्म प्रमाण पत्र बनाने के लिए वैसे तो आपको जो है काफ़ी सारी मशक्कत करनी ही पड़ती है, लेकिन इस प्रोसेस से अगर आप बनाते हैं तो आपका जन्म प्रमाण पत्र आपको ईजिली मिल जाएगा। उम्मीद करता हूं कि वीडियो आप सभी के लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहा होगा। तो वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक जरूर से करके जाइएगा। चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी करके जाइएगा। इसी तरह की हेल्पफुल इन्फॉर्मेशन आप लोगों को हमारे चैनल पर मिलती रहती है। तो आज के लिए इतना ही, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिए। जय हिंद, जय भारत।